प्रोग्रामिंग भाषा। परिचय। प्रोग्रामिंग भाषा चिन्हों, व्याकरण तथा नियमों का एक समूह है, जिसकी सहायता से किसी एल्गोरिथम्स को प्रोग्राम में बदला जा सकता है ताकि कंप्यूटर उसे कार्यान्वित कर सके। एक प्रोग्रामर मशीन कंप्यूटर से प्रोग्रामिंग भाषा के द्वारा संपर्क साधता है। प्रोग्रामिंग भाषाओं के वर्गीकरण के कई आधार हैं। ये सभी भाषाएँ एक दूसरे से अपनी रूपरेखा तथा मशीन से निकटता के आधार पर भिन्न होती हैं। लगभग सभी प्रोग्राम में उच्च संरचित नियमों का एक समूह होता है। प्रोग्रामिंग भाषाओं का प्राथमिक वर्गीकरण इस प्रकार है। मशीनी भाषाएँ, असेंबली भाषाएँ, उच्च स्तरीय भाषाएँ। मशीन स्तरीय भाषा। मशीनी भाषा बाइनरी अंक या बाइनरी बिट्स शून्य तथा एक का एक समूह है, जिसे कंप्यूटर समझता और उसकी व्याख्या करता है। मशीनी भाषा ही एकमात्र भाषा है जिसे समझने में कंप्यूटर सक्षम होता है। मशीन स्तरीय भाषा वह भाषा है जो प्रोग्रामिंग के मशीनी पक्ष का आधार प्रदान करती है, अर्थात इसमें प्रोग्रामिंग का मानवीय पक्ष नहीं होता। मशीनी भाषा बाइनरी पद्धति, जिसमें अंक शून्य तथा एक होते हैं, से बनी हुई है। मशीन स्तरीय भाषा सबसे निम्न किस्म की कंप्यूटर भाषा होती है। किसी प्रोग्राम के प्रत्येक निर्देश को एक अंकीय कोड में व्यक्त किया जाता है तथा अंकीय एड्रेसों का उपयोग पूरे प्रोग्राम में कंप्यूटर की मेमोरी में मेमोरी लोकेशन दर्शाने के लिए होता है। प्रोग्राम लेखांकन के सभी पहलू मशीन स्तरीय भाषा के प्रोग्रामर की एकमात्र ज़िम्मेदारी होती है। अंत में प्रोग्रामर को प्रोग्राम संबंधित सभी निदान निर्देशों तथा प्रोग्राम साधनों को उपलब्ध कराना होता है। मशीन स्तरीय प्रोग्राम में वे प्रोग्राम भी शामिल होते हैं जो माइक्रोकोड में लिखे होते हैं। उन्हें माइक्रो प्रोग्राम भी कहते हैं। माइक्रोकोड कुछ शक्तिशाली मशीन स्तरीय निर्देशों की अभिव्यक्ति को बुनियादी मशीन निर्देशों के समूह के रूप में व्यक्त कराता है। प्रत्येक कंप्यूटर की प्रोग्रामिंग भाषा केवल एक ही होती है जिसे किसी अनुवादक प्रोग्राम की ज़रूरत नहीं होती और इसे हम मशीनी भाषा कहते हैं। मशीन स्तरीय भाषा प्रोग्राम जो कि प्रथम पीढ़ी के प्रोग्राम होते हैं, कंप्यूटर संचालन के सबसे बुनियादी स्तर पर लिखे जाते हैं। चूँकि इनके निर्देश बुनियादी क्रियाकलापों पर कार्यान्वित होते हैं, अतः मशीनी भाषा तथा असेंबली भाषा को एक साथ मिलाकर निम्न स्तरीय भाषा भी कहते हैं। मशीनी भाषा में निर्देशों को शून्य तथा एक के सतत समूह में कोड किया जाता है। मशीन स्तरीय भाषा के प्रोग्राम काफ़ी जटिल होते हैं और उन्हें लिखना एक मुश्किल कार्य है।
एक मशीन स्तरीय भाषा किसी एक ही कंप्यूटर के लिए होती है और उसी मशीन के द्वारा समझी जा सकती है। मशीनी भाषा के सामान्य रूप से दो भाग होते हैं। ऑपकोड ऑपरेंड। ऑपकोड क्रिया संकेत बताते हैं कि कंप्यूटर कौन सा कार्य करेगा। ऑपरेंड स्थिति संकेत उस डाटा को उपलब्ध कराते हैं जिस पर कार्य होना है अथवा ये बताते हैं कि डाटा कहाँ से प्राप्त करना है या फिर कहाँ स्टोर करना है। इसके लाभ। मशीन स्तरीय निर्देश सीधे ही एग्जीक्यूट होते हैं। मशीन स्तरीय भाषा कंप्यूटर सिस्टम के संसाधनों जैसे कि मेमोरी तथा रजिस्टर का प्रभावी ढंग से उपयोग करती है। मशीनी भाषा के निर्देशों का उपयोग प्रत्येक बिट्स को व्यक्तिगत रूप में परिवर्तित करने के लिए किया जाता है। चूँकि मशीन स्तरीय भाषा को कंप्यूटर सहज रूप से समझता है, अतः मशीनी भाषा तेज़ी से कार्यवाही करती है। इसकी कमियाँ। प्रोग्राम करना मुश्किल। मशीनी भाषा में प्रोग्रामिंग एक मुश्किल कार्य है, क्योंकि इनमें निर्देशों को शून्य तथा एक के सतत क्रम में बनाया जाता है, जिसे समझना कठिन है। त्रुटि प्रवृत्त। मशीनी भाषा में प्रोग्रामर को एक ही साथ कई क्रियाएँ, जैसे कि मेमोरी प्रबंधन, निर्देश चक्र आदि का ध्यान रखना पड़ता है, जो कि उसे महत्वपूर्ण तार्किक क्रियाओं से ध्यान वंचित कराता है। इसलिए गलतियाँ होने की संभावना बढ़ जाती है। मशीन पर निर्भरता। चूँकि प्रत्येक कंप्यूटर दूसरे कंप्यूटर से संरचना में अलग होता है, अतः किसी एक कंप्यूटर के लिए लिखे गए निर्देश दूसरे कंप्यूटर पर नहीं चल सकते। मशीन स्तरीय भाषाओं का किसी एक मशीन पर निर्भरता के कारण इन्हें एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर पर स्थानांतरित नहीं कर सकते, अर्थात ये पोर्टेबल नहीं होती। मशीनी भाषा में प्रोग्रामिंग करने पर प्रोग्रामर की उत्पादकता कम हो जाती है। मशीनी भाषा में की गई प्रोग्रामिंग में गलती होने की संभावना ज़्यादा होती है तथा कोड की जटिलता के कारण उसे दोषमुक्त करना भी कठिन होता है। कंप्यूटर मशीनी भाषा में स्टोरेज लोकेशन को सीधे तय किया जाना चाहिए, न कि चिन्हों के रूप में। कंप्यूटर मशीनी भाषा में उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग दक्षता की ज़रूरत होती है, जो प्रोग्रामर की ट्रेनिंग लागत को बढ़ा देती है।
असेंबली स्तरीय भाषा। असेंबली भाषा के लिए लिखे निर्देश समूह आवश्यक रूप से अलग-अलग मशीनी भाषा के लिए भिन्न होते हैं। मशीनी भाषा की तरह असेंबली भाषा भी प्रत्येक कंप्यूटर के लिए भिन्न होती है। मशीनी भाषा तथा असेंबली भाषा में मुख्य अंतर यह है कि असेंबली भाषा में शून्य तथा एक के सतत क्रम के स्थान पर निर्देशों को व्यक्त करने के लिए अक्षरों या चिन्हों का प्रयोग होता है, जिसे निमोनिक कोड कहते हैं। जैसा कि पहले ही बताया जा चुका है, मशीनी भाषा तथा असेंबली भाषा निम्न स्तरीय भाषाएँ हैं जो मशीन की संरचना पर आधारित होती हैं। मशीनी भाषा तथा असेंबली भाषा प्रोग्रामर की तुलना में मशीन के ज़्यादा निकट होती हैं। मशीनी भाषा तथा असेंबली भाषा में एकमात्र अंतर यह है कि असेंबली भाषा का उपयोग मशीनी भाषा की तुलना में ज़्यादा आसान है। एक विशुद्ध असेंबली भाषा में प्रत्येक कथन विशेष रूप से एक ही मशीनी निर्देश को दर्शाता है, अर्थात एक मशीनी निर्देश के लिए एक कथन होता है। अतः एक ऑनलाइन असेंबली भाषा एक एन शब्दों वाला मशीनी भाषा प्रोग्राम निर्मित करेगी। असेंबली भाषा, जो कि निमोनिक कोड पर आधारित होती है, बाइनरी या हेक्साडेसिमल कोड के उपयोग से बनी मशीन भाषा की तुलना में ज़्यादा सरल होती है। असेंबली भाषा में योग, घटा, गुणा या भाग को याद रखना मशीनी भाषा में दिए गए संख्यात्मक मूल्यों से ज़्यादा आसान होता है। असेंबली भाषा मेमोरी लोकेशन के लिए सांकेतिक नामों का उपयोग करती है, जबकि मशीनी भाषा अंकीय मानों का। असेंबली भाषा बिट्स की अधिकता को सीधी जांच सकती है, परंतु एक प्रकार के उच्च स्तरीय भाषा ऐसा नहीं कर सकती है। एक असेंबली भाषा एक ही प्रकार के कंप्यूटर पर चल सकती है जिसके लिए उसे लिखा गया है, जबकि उच्च स्तरीय भाषा किसी भी कंप्यूटर पर चल सकती है। असेंबली स्तरीय भाषा के लाभ। असेंबली भाषा मशीनी भाषा से ज़्यादा सरल होती है। असेंबलर प्रोग्रामिंग कमियों की जांच में उपयोगी होता है। प्रोग्रामर के पास डाटा का पूर्ण लोकेशन नहीं होता। असेंबली भाषा मॉड्यूलर प्रोग्रामिंग को बढ़ावा देती है। असेंबली स्तरीय भाषा की कमियाँ। असेंबली भाषा के प्रोग्राम्स सीधे कार्यान्वित एग्जीक्यूटेबल नहीं होते। असेंबली भाषा मशीन पर निर्भर होती है, इसलिए ये एक मशीन से दूसरी मशीन पर नहीं लिए जाते। असेंबली भाषा में प्रोग्रामिंग के लिए उच्च स्तरीय दक्षता की ज़रूरत होती है।
उच्च स्तरीय भाषा। उच्च स्तरीय भाषा एक ऐसी भाषा है जो कि प्रोग्रामिंग के मानवीय तथा एप्लीकेशन पक्ष को आधार प्रदान करती है। इसकी मुख्य विशेषताएं हैं एल्गोरिथम की तार्किक संरचना बनाना, विभिन्न कंप्यूटरों पर चलने की क्षमता रखना। भाषा एक मशीन स्वतंत्र तरीका है जो किसी कार्य को संपादित करने के लिए निर्देशों के क्रम को दर्शाती है। एक भाषा को किसी कार्यविधि के साधारण क्रम को संक्षिप्त रूप में दर्शाने के लिए रूपांकित किया जा सकता है। उच्च स्तरीय भाषा प्रोग्राम की एक पंक्ति प्रभावशाली क्रियाओं का संचालन करती है, जो मशीनी स्तर पर सैकड़ों निर्देशों के बराबर होती हैं। यद्यपि बहुत से प्रोग्रामर असेंबली भाषा को मान्यता देते हैं, क्योंकि यह भाषा दक्षता से कार्य करती है, नई पीढ़ी की भाषाओं की शक्ति और लचीलेपन ने मानव तथा कंप्यूटर क्षमता के संदर्भ में उन्हें निम्न स्तर की भाषाओं से भी पीछे छोड़ दिया है। इसी कारण ज़्यादा से ज़्यादा प्रोग्रामिंग अब उच्च स्तरीय भाषा में की जाने लगी है। उच्च स्तरीय भाषा के उदाहरण हैं basic, visual basic, C, C plus plus, Java, Perl, COBOL, Fortran आदि। उच्च स्तरीय भाषाएँ अंग्रेज़ी के वाक्यों की तरह ही होती हैं, जो समझने तथा प्रयोग करने में सरल होती हैं। उच्च स्तरीय भाषाएँ प्रोग्रामर के ज़्यादा निकट होती हैं और प्रोग्रामिंग कार्य को सरल बनाती हैं। उच्च स्तरीय भाषाएँ प्रोग्रामर को प्रचुर निर्देशों का समूह तथा आधार उपलब्ध कराती हैं, जिससे प्रोग्रामर का जीवन और भी आसान हो जाता है। इससे पहले कि एक उच्च स्तरीय प्रोग्राम को किसी सीपीयू पर कार्यान्वित किया जाए, इसे मशीनी कोड में बदलना ज़रूरी है। प्रोग्रामिंग भाषाएँ जैसे कि सी, फोर्ट्रान अथवा पास्कल आदि प्रोग्रामर को ऐसे प्रोग्राम लिखने में मदद करती हैं जो कुछ खास मशीनों की निर्भरता से कम या ज़्यादा स्वतंत्र होती हैं। ऐसी भाषाओं को ही उच्च स्तरीय भाषा माना जाता है क्योंकि ये मानव भाषा के निकट होती हैं तथा मशीनी भाषा से दूर होती हैं। इसके विपरीत असेंबली भाषाओं को निम्न स्तरीय माना जाता है क्योंकि वह मशीनी भाषाओं के ज़्यादा निकट होती हैं। उच्च स्तरीय भाषा के लक्षण। उच्च स्तरीय भाषाएँ समझने में सरल होती हैं। उच्च स्तरीय भाषा में बने प्रोग्राम्स पोर्टेबल होते हैं। उच्च स्तरीय भाषा में बने प्रोग्राम में त्रुटि सुधार, डीबगिंग आसान होता है और लिखा गया प्रोग्राम मशीन पर निर्भर नहीं करता।
उच्च स्तरीय भाषा के लाभ। प्रोग्राम में आसानी। इसमें प्रोग्रामर रजिस्टर, पोर्ट या स्टोरेज के झंझटों से मुक्त होकर प्रोग्राम के तार्किक लक्षणों पर ज़्यादा ध्यान दे सकता है। मशीन स्वतंत्रता। यदि अन्य कंप्यूटरों पर सामान कंपाइलर तथा लाइब्रेरी हो तो इन प्रोग्रामों को विभिन्न प्लेटफॉर्म वाले कंप्यूटरों पर चलाया जा सकता है। सरल रखरखाव। उच्च स्तरीय भाषा के प्रोग्राम का रखरखाव असेंबली भाषा से आसान है, क्योंकि इसमें कोडिंग तथा त्रुटियों की जांच बहुत ही सरल है। सीखने में सरल। निम्न स्तरीय भाषाओं की तुलना में उच्च स्तरीय भाषा को सीखना आसान है। इसके अतिरिक्त उच्च स्तरीय भाषाएं स्थिति के अनुरूप ढल सकती हैं और सहजता से लिखी जा सकती हैं।